Welcome back guys. आज की इस वीडियो के अंदर हम कर रहे हैं gaming gyan का एक फ्रेश एपिसोड। बट gaming gyan का एपिसोड शुरू करने से पहले टाणा, तो Tech Khurana फैमिली के ऊपर हम लोगों ने 100 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लिए हैं एंड उस खुशी में यूट्यूब ने हमें नवाजा है इस सिल्वर प्ले बटन से। एंड मैं इसको ऑलरेडी खोल चुका हूं, अनबॉक्स कर चुका हूं, बट इस चैनल के ऊपर नहीं, मेरे व्लॉगिंग चैनल इंडियन ब्लॉगर के ऊपर। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर चेकआउट करो। जैसा कि मैंने अपने पीसी सेटअप के साथ किया था ना, पूरा पूजा पाठ किया था, उसका टीका वीका लगाया था, तो इसको भी मैंने टीका लगाया इसके बॉक्स पे भी एंड इसके अंदर सिल्वर प्ले बटन पे भी। तो काफी अच्छी, काफी इमोशनल एंड काफी दिल के करीब वाली वीडियो है वो, तो प्लीज उसको भी देखना, पर ये वाला gaming gyan का एपिसोड देखने के बाद। तो अब आगे बढ़ते हैं वीडियो के अंदर। एंड gaming gyan मेरे चैनल की एक ऐसी सीरीज है जहां पर मैं आप लोगों के द्वारा पूछे गए gaming से जुड़े हुए सवालों के जवाब देता हूं। एंड अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है तो आप इसी एपिसोड के नीचे हैशटैग जी जी के साथ अपना क्वेश्चन छोड़ सकते हो एंड मैं कोशिश करूंगा कि gaming gyan के नेक्स्ट एपिसोड के अंदर आपका क्वेश्चन जरूर फीचर हो। सो, हर बार की तरह मेरे प्रीवियस वाले gaming gyan के एपिसोड के नीचे जिन लोगों ने सबसे ज्यादा क्वेश्चन के रिप्लाई करके काफी सारे लोगों की ऑलरेडी हेल्प कर दी है, उन दो लोगों के नाम है प्रो गेमर वाईजे एंड ये भाई पिछले दो तीन एपिसोड से फीचर हो रहा है, थैंक यू सो मच भाई। एंड दूसरा जो नाम है वो है जसमय जुनेजा। सो थैंक यू इन दोनों को। एंड अगर आप भी मेरी तरफ से एक सुपर शाउट आउट चाहते हो, ये भोंपू वाला शाउट आउट, तो इस एपिसोड के नीचे जो भी क्वेश्चंस होंगे अगर आपको भी उनके आंसर्स पता है तो वहीं पर रिप्लाई कर देना। बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन मैं पिक कर रहा हूँ वी आर वाइन्स का। भाई पूछ रहा है कि यार यूट्यूबर जो होते हैं, जो gaming क्रिएटर्स होते हैं, उनको नए नए games रिलीज होने से पहले ही कैसे मिल जाते हैं? यार ये बहुत सिंपल सा फंड है। जो ब्रांड्स हैं, जो gaming स्टूडियोज हैं, उनके लिए एक तरह से प्रमोशन वाला काम हो जाता है और जो क्रिएटर्स हैं, जो गेमर्स हैं, उनको पब्लिक से पहले ही वो गेम खेलने के लिए मिल जाती है। तो एक तरह से म्यूचुअल बेनिफिट वाला ये कंडीशन हो जाती है एंड दोनों का ही फायदा होता है इस चीज में। अगला क्वेश्चन वाकई में मुझे ऐसा लगता है कि काफी लोगों के मन में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। ये मुझसे पूछा रेडियम ने, और भाई का ये क्वेश्चन है कि जो पी एस फाइव होगी वो games के साथ आएगी या फिर मुझे पी एस फाइव खरीदने के साथ साथ अलग से games भी परचेज करनी पड़ेंगी। स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस और गॉडफॉल जैसी जो games हैं, जो लॉन्च टाइटल्स होंगे प्लेस्टेशन फाइव के, ये games आपको अलग से खरीदनी पड़ेंगी। लॉन्च टाइटल का मतलब होता है जिस दिन कंसोल लॉन्च हो रहा है उसी दिन वो गेम भी लॉन्च हो रही है, यानी कि फर्स्ट डे पे आप वो गेम खेल पाओगे, बट अगर आप वो खरीदते हो तो। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बड़ा मस्त है एंड ये मुझसे पूछा है ब्लेज ने। भाई पूछ रहा है gaming के लिए अपने पीसी को ऑप्टिमाइज कैसे करें। यार देखो दो तीन तरीके हैं इसके। सबसे पहले तो है कि आपको पैसे खर्चने पड़ेंगे, जो आपको गेम खेलनी है उसकी जो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स है उससे थोड़े से ऊपर रिक्वायरमेंट्स अपने पीसी के अंदर लगवाओ। बट अगर आपके पास ये सारी चीजें हैं तब भी आपका gaming एक्सपीरियंस लैगी होता है। तो मेरी एडवाइस ये रहेगी कि अगर आप ओरिजिनल games परचेज करते हो स्टीम के स्टोर से या फिर उस गेम के खुद के स्टोर से, तो आपको काफी हद तक लैग फ्री एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलेगा एंड नाइंटी परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम्स है ना वो सॉल्व हो ही जाएंगी ओरिजिनल games यूज करने से। अगला क्वेश्चन मुझसे पूछा हर्ष यादव ने। क्वेश्चन है कि क्या ग्राफिक्स कार्ड 18 इंचेस के मॉनिटर में वर्क नहीं करता क्या? बेसिकली जब आप एक जीपीयू लगवाते हो अपने कंप्यूटर के अंदर तो आपके पास ना दो तरीके से डिस्प्ले लेने के ऑप्शंस हो जाते हैं, बट उसमें से अनफॉर्चुनेटली सिर्फ एक ही काम करता है। यानी कि अगर मदरबोर्ड के अंदर भी एच पोर्ट है या फिर वीजीए पोर्ट है, अगर आप जीपीयू होने के बावजूद उस वाले पोर्ट के अंदर लगा रहे हो अपनी एचडीएमआई या फिर वीजीए केबल, तो आपको आउटपुट नहीं मिलेगा। आपको जीपीयू वाले पोर्ट के अंदर ही लगानी पड़ेगी जो भी केबल आप यूज कर रहे हो, जो भी मॉनिटर के अंदर कंपैटिबल है, तभी आपका मॉनिटर वर्क करेगा ठीक से, अदरवाइज वो मॉनिटर ऑन ही नहीं होगा एंड वो हमेशा नो इनपुट सिग्नल ही दिखाता रहेगा। एंड हर्ष भाई, अगर तेरी प्रॉब्लम इससे भी सॉल्व नहीं होती है तो हो सकता है कि फिर तेरे मॉनिटर के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ गई हो। गेमर हर्ष मुझसे पूछ रहा है कि internal and external graphics card क्या होता है। जो आप अलग से मदरबोर्ड के ऊपर लगाते हो वो एक्सटर्नल जीपीयूज होते हैं, बट कई कई सीपीयूज ऐसे भी होते हैं जिनकी डाई के अंदर ही जीपीयू यूनिट भी इनबिल्ट होती है, यानी कि आपको अलग से एक जीपीयू लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप वो सीपीयू यूज करके मॉनिटर के ऊपर डिस्प्ले लाना चाहते हो तो। एंड जाहिर सी बात है कि जो इंटीग्रेटेड जीपीयूज होते हैं वो पावर वाइज भी काफी कम होते हैं as compare to external GPUs. अगला क्वेश्चन मुझसे पूछा है कुश भाटिया ने, एंड ये क्वेश्चन इसके दिमाग में तब आया होगा जब इसने प्ले स्टेशन 5 का टीयर डाउन देखा होगा। भाई पूछ रहा है can we change PlayStation 5 shell, जो बाहर का कवर है उसका व्हाइट वाला शेल है, क्या हम वो चेंज कर सकते हैं? एंड यस, आप बिल्कुल उसको चेंज एटलीस्ट उतार तो सकते हो खुद से, क्योंकि उसमें कोई स्क्रूज वगैरह का काम नहीं है, आप बिल्कुल स्लाइड करके उसको उतार सकते हो। एंड थोड़े टाइम पहले एक रूमर भी आ रही थी कि हो सकता है आप अलग से वो शेल्स परचेज कर सको, या तो सोनी से या फिर थर्ड पार्टी वेंडर्स से, जिनको सिर्फ ऊपर से आपको चेंज करना है एंड आपकी पूरी PS5 की लुक ही बदल जाएगी। एंड अगर ऐसा हो जाता है ना यार, तो ये बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे आप अपने फोन के केसेस चेंज करते हो एंड उस फोन की पूरी की पूरी लुक चेंज हो जाती है। ठीक उसी तरीके से आप अपनी PS5 की लुक भी चेंज कर पाओगे टाइम टू टाइम, एंड वो भी बहुत थोड़े से खर्चे में। अगला क्वेश्चन मुझसे पूछ रहा है ए के सैनी, और भाई पूछ रहे हैं क्या हम प्ले स्टेशन 4 का कंट्रोलर यानी कि डुअल शॉक 4 PS3 के साथ यूज कर सकते हैं? एंड यस, बिल्कुल कर सकते हो आप, बट उसकी जो ब्लूटूथ फंक्शनैलिटी है, जो वायरलेस पेयरिंग है, वो काम नहीं करती है। आपको एक यूएसबी की मदद से ही डुअल शॉक 4 को कनेक्ट करना पड़ेगा अपनी PS3 से, एंड वायर्ड तरीके से ही आप उससे खेल पाओगे, वायरलेस तरीके से नहीं यूज कर पाओगे डुअल शॉक 4 को PS3 के साथ। अगला क्वेश्चन मुझसे पूछा है गेमिंग गेमर ने, भाई पूछ रहा है क्या हम GTA 5 फोन के अंदर खेल सकते हैं अगर फोन में वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज है और एट जीबी रैम है? तो आपके फोन में भले ही वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज हो या फिर to fifty six GB storage हो, एट जीबी रैम हो या सोलह जीबी रैम हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। जब ऑफिशियली रॉकस्टार की तरफ से वो गेम आपके फोन के लिए आएगी तो वो इससे कम स्टोरेज और कम रैम वाले फोन के अंदर भी चलेगी, इससे फर्क नहीं पड़ता है बिल्कुल भी। नेक्स्ट क्वेश्चन मुझसे पूछा है इशमीश गेमिंग ने, और भाई ये पूछ रहा है कि यार अगर प्ले स्टेशन 4 में पी एस प्लस की मेंबरशिप ऑटो रिन्यू हो गई है बट मैं नहीं चाहता था कि वो रिन्यू हो, तो मैं उसको कैंसिल या फिर रिफंड कैसे करवाऊं? यार देखो टू बी ऑनेस्ट मेरे साथ ऐसा बहुत बार ना एक्सबॉक्स गेम पास अल्टीमेट की सब्सक्रिप्शन के साथ हुआ है और मैं उसको भूल जाता हूँ ऑफ करना एंड then मेरे को रिफंड मिल जाता है। एक्सबॉक्स का तरीका बहुत आसान है एंड आपको रिफंड मिल जाता है आपके ओरिजिनल पेमेंट मेथड के अंदर ही, बट पी एस प्लस की मेंबरशिप के साथ ये थोड़ा सा मुश्किल है। एंड मुझे इससे रिलेटेड एक पोस्ट मिली है रेडिट के ऊपर, उसका मैं लिंक आपको नीचे छोड़ दूंगा। उसमें बेसिकली ये बोला हुआ कि आपको कॉल करना पड़ेगा सोनी को, तो वहां पर नंबर वगैरह सब दिया हुआ है, आप वो प्रोसीजर फॉलो करो। नेक्स्ट क्वेश्चन मुझसे पूछा है मेघा वलजादे ने, और ये पूछ रहे हैं कि G D D R five और जी डी डी आर सिक्स में क्या डिफरेंस होता है। भाई वैसे तो नाम से काफी ऑब्वियस हो रहा है कि जी डी डी आर फाइव जो है वो ग्राफिक्स कार्ड की मेमोरी की एक प्रीवियस जनरेशन है और जो G D D R six memory है वो latest generation of graphics card memory है। जी डी डी आर फाइव के अंदर आपको eight G B P S transfer speed देखने के लिए मिलती है बट वहीं G D D R six के अंदर आपको 14 टू 16 Gbps की ट्रांसफर स्पीड देखने के लिए मिल जाती है। इस एपिसोड का लास्ट और सेंचुरी का सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मुझसे पूछा है पार्थिव खलासी ने। भाई पूछ रहा है FAU-G कब आएगी? एंड जितने भी दुख दर्द हम इंडियंस ने सहे हैं पबजी बैन होने के बाद, हो सकता है कि FAU-G जो है वो उन दुख दर्दों पर मलहम लगा दे एंड हमें दोबारा से हमारे जीवन में खुशियां भर दे। <laughs> ओके, ज़्यादा हो रहा है, बट FAU-G जो है वो एनकोर games ने पहले बोला था कि अक्टूबर के एंड में आपको देखने के लिए मिलेगी, बट दशहरे वाले दिन एनकोर games ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ये ट्वीट किया। एक तो एक शॉर्ट क्लिप है जहां पर उसका ट्रेलर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, FAU-G का गेम की थोड़ी सी लुक देखने के लिए मिल जाएगी। एंड उसके अलावा उन्होंने ये बताया कि नवंबर में आप इस गेम को एक्सपेक्ट कर सकते हो, यानी कि अक्टूबर एंड से शिफ्ट होकर पोस्टपोन होकर इसकी जो डेट है वो नवंबर में जा चुकी है। नवंबर में कौन सी डेट कौन सा दिन ये अभी भी बताया नहीं है, बट हाँ मैं तो फिंगर्स क्रॉस कर रहा हूँ कि नवंबर में भी शायद रिलीज हो। मुझे लगता है कि इसकी डेट शायद और ज़्यादा ही डिले हो सकती है, but let's see, let's be positive. Festive season चल रहा है तो पॉजिटिविटी फैलाओ एंड हो सकता है कि हमें ये गेम जो है वो देखने के लिए मिल जाए नवंबर के अंदर। एक बार मुझे आप लोग बताओ कि क्या आप लोग FAU-G के लिए एक्साइटेड हो? मतलब आपको लगता है क्या पबजी की जो हाइप थी, जो क्रेज था, वो FAU-G रिप्लेस कर पाएगा? अगर हाँ तो प्लीज़ येस कमेंट करना, अगर नहीं तो नहीं कमेंट करना नीचे कमेंट सेक्शन में, बट कमेंट करना जरूर। एंड हाँ, सिल्वर प्ले बटन की अनबॉक्सिंग देखना मत भूलना इंडियन ब्लॉगर चैनल के ऊपर, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए आदियोस।